तो दोस्तों बॉयज़ का आखिरी एपिसोड देख के आप लोग को ये समझ में आ गया होगा कि ये जो सीज़न था इसका सबसे बड़ा जो ग्रीन मैंगो था ना वो था सोल्जर बॉय। वो कितना स्मार्ट मूव खेला, यानी कि आप लोग देख सकते हैं उसे homelander की कमजोरी पता चल गई थी। यानी कि बचपन से homelander को बस एक परफेक्ट फैमिली चाहिए थी जो कि सोल्जर बॉय दे सकता था। और यहाँ पे homelander का बेटा रायन भी उसके साथ आ गया था, बस उसे अपने पापा जी चाहिए थे। लेकिन यहाँ पे सोल्जर बॉय ने आकर जो कांड किया है ना वो तो सब लोग देख ही लिए होंगे। इन सब के बाद दोस्तों यहाँ पे जो एंडिंग थी वो काफ़ी हैरान करने वाली थी। मुझे लगा जब यहाँ पे सोल्जर बॉय क्वीन मेव गिरे होंगे तो शायद दोनों चले गए होंगे, क्योंकि यहाँ पे जो सोल्जर बॉय के अंदर से जो एनर्जी निकली थी वो हो सकता है बाहर नहीं आ पाई और क्वीन मे की बॉडी से टकरा के आपस में दोनों को ख़त्म कर दी होगी। लेकिन यहाँ पे मैजिकली दोनों बच गए। अब सोल्जर बॉय तो वापस चला गया है सोने और क्वीन मेव की पावर्स हो गई गायब, लेकिन उसे फ़ायदा भी हुआ क्योंकि वो अपने गर्लफ्रेंड के साथ आराम से रह सकती है। इन सब के बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आगे जाके हम लोग को बिली बुचर भी ज़्यादा टाइम के लिए नहीं दिखाई जाएगा, क्योंकि डॉक्टर ने उससे क्या कहा है, उसके पास बहुत कम समय बचा है। अब यहाँ पे नोटिस करने वाली बात यह है, क्या यहाँ पे बिली बुचर परमानेंटली कंपाउंड we ले लेगा, क्योंकि जो भी साइड इफेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है ना टेम्परेली we का है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि बिली बुचर को अगर अपने आप को ठीक करना है और यहाँ पे homelander से अपना बदला भी लेना है, तो कि बेका की इकलौती निशानी यानी कि रायन को अपने पास ले गया है, तब यहाँ पे से कंपाउंड we लेके पूरी तरह सुपर हीरो बन के अपने आप को रिकवर करना पड़ेगा, तभी वो ऐसा कर पाएगा। हालांकि अभी the boys का टारगेट कोई और है, लेकिन फिर भी दोस्तों अभी तक बिली बुचर homelander को नहीं बोला है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अचानक रायन यहाँ पे homelander की तरफ कैसे आ गया। यहाँ पर दोस्तों देखा जाए तो homelander को इमोशनली थोड़ा कंट्रोल किया जा सकता है, और ये जो ताकत है ये और किसी के पास नहीं बल्कि उसके खुद के बेटे रायन के पास है। और मैं भी हो सकता है उस बार अपनी आंटी को बचाने जो यहाँ पे रायन की हिफाजत करने की कोशिश कर रही थी, यहाँ पे रायन homelander के साथ चला गया, और दूसरी बार बिली बुचर को बचाने के लिए, क्योंकि आप लोग देखेंगे जब यहाँ पे सोल्जर बॉय क्वीन में गिर गए थे तो homelander का मूड देख कर लग रहा था कि यहाँ पे वो बिली बुचर को भी खत्म करने वाला है, लेकिन यहाँ पे रायन किसी तरह homelander को वहां से ले गया। और यहाँ पे क्वीन मेव की ताकत की भी दाद देनी पड़ेगी, यानी कि पिछले दो सीजन से आप लोग देख रहे होंगे वो अपनी ताकत को कितना होल्ड की हुई थी और यहाँ पे homelander पे कब से गुस्सा निकालना चाह रही होगी, और आखिरी के एपिसोड में उसे एक मौका मिला। और यहाँ पे दोस्तों टेक्निकली देखा जाए क्वीन मेव के पास भी यहाँ पे कंपाउंड we लेने का ऑप्शन है और वो वापस से रिकवर हो सकती है, लेकिन पता नहीं उसने ऐसा क्यों नहीं किया। इन सब के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है जो किमिको को कंपाउंड we मिला था उसका अभी भी थोड़ा सा पार्ट बाकी है। अब ये आने वाला वक्त बताएगा क्या बिली बुचर वो कंपाउंड we लेगा कि नहीं। और बात करें अगर टेम्परेरी we की तो ह्यूई के पास भी एक बोतल है जो उसने अभी तक यूज़ नहीं किया है, और यहाँ पे हम लोग को सीजन फोर में ये सब कुछ देखने को मिलेगा। बात करें अगर हम लोग सोल्जर बॉय की तो क्या वो वापस आएगा? अगर इसका जवाब हाँ है तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कैसे, क्योंकि अभी किसी की इतनी हिम्मत नहीं कि उसे जाके जगा दे, और वो अगर वापस आ भी गया तो ना सिर्फ वो homelander को ख़त्म करेगा बल्कि बिली बुचर को भी। लेकिन शो में सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग एलिमेंट था एशली का विग, यानी कि वो अपने बाल हमेशा नोचती रहती थी और उसके बाल एक दो बार गिर भी जाते थे या फिर क्या पूरा बाल का गुच्छा ही बाहर आ जाता था, लेकिन किसी को नहीं पता था वो पहले से इतनी गंजी हो गई बाल नोचते हुए कि अब उसे विग लगाने की जरूरत पड़ेगी सिवाय homelander के। लेकिन यहाँ पे शो की एंडिंग एक बात का सबूत और देती है कि homelander को अब और छूट मिल गई है। यानी कि दोस्तों आप लोगों ने देखा यहाँ पे जब एक आदमी ने रायन पर अटैक करने की कोशिश की तो homelander ने उसे खत्म कर दिया, लेकिन यहाँ पे पब्लिक उसके अगेंस्ट नहीं गई बल्कि चेयर करी थी। हालांकि एक तरीके का डर भी था जो कि सपोर्ट के रूप में हम लोग को दिखाई दे रहा था। लेकिन दोस्तों ये एक तरीके की इनडायरेक्ट कंफर्मेशन है कि आगे जाके सीजन फोर में हम लोग को homelander और खतरनाक रूप में दिखाई दे सकता है और पता नहीं वो रायन को कैसी ट्रेनिंग देगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी बॉयज़ के एपिसोड 8 से। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। बस आपकी क्या इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपनी व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।